राजस्थान और मध्य प्रदेश सहित अन्य प्रमुख उत्पादक राज्यों की थोक मंडियों में सरसों का भाव कमजोर होने से किसानों को अपने उत्पादन का बड़ा भाग रोक कर रखने के लिए विवश होना पड़ रहा है। आमतौर पर देखा जाता है कि फसल की कटाई तैयारी के समय किसान भारी मात्रा में मंडियों में अपना माल उतारते हैं, लेकिन जब भाव घटकर न्यूनतम समर्थन मूल्य से काफ़ी नीचे आ जाता है, तब उन्हें अपना माल रोकना पड़ता है। सरसों के राष्ट्रीय उत्पादन में राजस्थान और मध्य प्रदेश का योगदान करीब सत्तावन फीसदी रहता है। ऐसे में एक रिसर्च से पता चलता है कि किसान अब कीमतों के बारे में अपनी स्वतंत्र धारणा बना रहे हैं, या फिर यूं कहें कि आसपास के किसानों की देखा देखी करके सरसों को बेचने या रोकने का निर्णय लेते हैं। रिपोर्ट से पता चलता है कि किसान सामान्यतः कम से कम तीन महीने के लिए अपनी फसल का स्टॉक करते हैं, मगर अगली फसल से पहले उसके ज़्यादातर माल को बेच देते हैं। वहीं मध्य प्रदेश में चौंतीस फीसद तो राजस्थान में सत्तर फीसद सरसों के विपणन योग्य अधिशेष स्टॉक को किसानों द्वारा रोका जाता है और जब बाजार भाव ऊंचा होता है तब इसकी बिक्री की जाती है। आपको बता दें कि MSP पर सरकार खरीद के दौरान भी किसान अपना माल बेचने का प्रयास करते हैं। वहीं राजस्थान में अधिक स्टॉक रोककर सरसों उत्पादक ज़्यादा रिस्क लेते हैं और इसमें कई बार उसे फायदा तो कई बार नुकसान भी झेलना पड़ता है। किसानों द्वारा मध्य प्रदेश में करीब 107 दिन तो राजस्थान में औसतन 110 दिन तक सरसों का स्टॉक रोका जाता है। इस बार सरसों का घरेलू उत्पादन बेहतर हुआ है और अगले महीने इसकी सरकारी खरीद शुरू होने वाली है। हरियाणा में आज यानी 26 मार्च से सरसों की खरीद शुरू होने की घोषणा की गई थी। Bureau report, market times TV.